बॉलिवूद एक्ट्रेस कंगना रनाथ और एक्टर रितिक रोशन के अफेर और रिलेशन्शिप में करवाहत का मुद्दा 2016 में सामने आया जब इनकी प्राइविट मैटर्स पब्लिकली लीक हो गए थे लेकिन साल भर की शान्ती के बाद इस मुद्दे ने फिर से आग पकड़ ली है हाल ही में एक इंटर्व्यू में कंगना ने रोशन फामली पे उन्हें इमोशनल और मेंटल टॉर्चर का इलजाम लगाते हुए माफी मांगने की बात की थी इस इंटर्व्यू को जहां काफी लोगों ने सराहा और उनकी हिम्मत की दाद दी वही कुछ लोगों को ये कंगना की अपकमिंग फिल्म सिम्रन के लिए किया गया महजिक पब्लिसिटी स्टन के अलावा कुछ नहीं लग रहा है बॉलिवुग सिंगर सोना महापात्र भी काफी बोल स्टेटमेंस के लिए जानी जाती है सोना ने कंगना को अपने एक पोस्ट में लिखते हुए कहा कि मैं हमेशा तुम्हारे सपोर्ट में रही हूँ और तुम्हारे बेबाग अंदास के लिए तुम्हें काफी पसंद भी करती आई हूँ लेकिन हाल में चल रहा सरकस को नहीं तुम्हारे लिए जिन्दगी शायद उतनी आसान नहीं हो लेकिन तुम इस समय एक अच्छे मुकाम पे हो और तुम काफी positive changes खुद में ला सकती हो वेल कंगना ने ये सब publicity के लिए किया या नहीं इस पे कहना थोड़ा मुश्किल है लेकिन सोना महापात्रा का कंगना की बातों को सरकस कहना कहीं उन्हें controversy में न ले आए फिलहाल queen famed कंगना रनौत ने सोना की बात पे कोई प्रति किया अभी तक नहीं दी है दिस इस आल फ्रम मिस्स कॉक्टेल फर नाओ दो नोट फगेट तो लाइक, शेर और सब्सक्राइबर्स तो हैव और नेक्स सिप अफ बॉलिवर्ट कॉक्टेल